Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम मिर्ची के पौधे के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो मिर्ची का पौधा है कितने खूबसूरत है और ये जो मिर्ची है कितना बड़ा है। तो और यहाँ पर भी आप देख सकते हो, यहाँ पर भी मिर्ची लगा है और फूल भी आ रहे हैं। लेकिन इसका एक मेजर प्रॉब्लम होता है, यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो इसका जो पत्ता है, इसका जो पत्ता है वो कैसे मुड़ रहा है इस तरह से। तो इस तरह अगर जो पौधे का पत्ता अगर मुड़ने लगेगा तो, तो फल देने का और फूल आने का जो क्वांटिटी है वो कम हो जाएगा और हमारा जो पौधा है ख़राब हो जाएगा। आपको इधर आप देख सकते हो ये एक मेरा जो पौधा है वो लगभग ख़राब हो चुका है और उसका जो पत्ता आप नीचे से ऊपर तक देख सकते हो। इसको हम कैसे ठीक करेंगे उसके बारे में आज बात करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो दो दवा है मैंने ख़रीद के लाया था मार्केट से, तो इसका आज हम इस्तेमाल करेंगे। तो अभी हम पहले इसको पानी में घोल लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इधर मैंने एक दस, दस लीटर पानी लिया है एक बाल्टी में, इसमें ही मैं ये जो दवा है इसको मिलाऊंगा। इधर मैंने पानी में इसको डाल दिया है। अभी हम इसको अच्छे से पानी में मिला लेते हैं इस तरह से। अभी जो हमारा दवा है वो बनके तैयार हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इस तरह से एक बोतल में इसको भर लिया है। इस तरह से हम सारे पौधों में स्प्रे कर देंगे। तो इस तरह से आपको हफ्ते में दो बार पौधों पे स्प्रे करना है जब तक कि इसका जो प्रॉब्लम ठीक नहीं हो जाता। इस तरह से। तो आगे मैं इसका जो वीडियो मैं डालूंगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। अगर किसी, किसी चीज़ के बारे में डाउट हो तो कमेंट में बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में।